हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. जैसा कि आपको पता होगा कि 17 सितंबर को 45वीं GST Council की मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग में बहुत सारे टॉपिक पे डिस्कशन हुआ था। पेट्रोल और डीजल को जीएसटी के अंदर लाया जाए कि नहीं लाया जाए, इसके ऊपर भी डिस्कशन हुआ था। इसके अलावा एक जो बड़ा फैसला लिया गया वो ये था कि Swiggy और Zomato को अब जीएसटी पे करना पड़ेगा भारत सरकार को। अब बहुत लोगों को ऐसा लग रहा है कि क्या अब हमें जीएसटी देना पड़ेगा Swiggy और Zomato से अगर हम कुछ भी खाने वाला मंगाएंगे तो। तो देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि अभी तक आप जीएसटी नहीं पे करते हैं, कुछ भी आप मंगाते हैं, तो ऐसा नहीं है, अभी भी आप जीएसटी पे करते हैं। ये पूरा मामला क्या है उसको समझेंगे। लेकिन सबसे पहले GST Council क्या होता है, इसकी मीटिंग क्या होती है। देखिए, आपको पता होगा जीएसटी एक तरीके का इनडायरेक्ट टैक्स है, यानी कि आप इनडायरेक्ट रूप से सरकार को टैक्स पे करते हैं। आप अगर कुछ खाना खाते हैं restaurant में जाकर के, अगर आप कुछ कपड़ा खरीदते हैं, अगर आप कोई सर्विस लेते हैं, तो इन सब पे आपको जो टैक्स देना पड़ता है वही टैक्स क्या कहलाता है, जीएसटी कहलाता है, और ये भारत सरकार को जाता है। अब जितने भी गुड्स हैं हमारे देश में जो मैन्युफैक्चर होते हैं और जितनी भी सर्विसेज हैं जो आप लेते हैं, उसके ऊपर जो परसेंटेज होता है टैक्स का, उसका पांच स्लैब है जीएसटी के अंदर, जीरो परसेंट, पाँच percent, twelve percent, eighteen percent, twenty eight percent. यानी कि सामानों को यहाँ पे लिस्ट कर दिया गया है कि इस सामान के ऊपर पूरे देश में जो है बारह प्रतिशत जीएसटी लिया जाएगा, इस सामान के ऊपर अठारह प्रतिशत जीएसटी लिया जाएगा। जो बहुत लग्जरी सामान होगा, ऐसो आराम का सामान होगा, उस पर ट्वेंटी एट परसेंट का जीएसटी लिया जाएगा। तो देखिए, ये जो स्लैब है बेसिकली और जो पूरा गुड्स एंड सर्विस टैक्स हमारे देश में है, जो कि दो हज़ार सत्रह में इंट्रोड्यूस किया गया था, उसको यहाँ पे मॉडिफाई करने के लिए, देखने के लिए कि क्या ये सही है, क्या इसमें कोई बदलाव होगा, उसको रेगुलेट करने के लिए, रिकाउंसिल करने के लिए बेसिकली GST Council की मीटिंग होती है समय समय पे। इसमें कौन-कौन रहते हैं, तो सबसे पहले तो जो फाइनेंस मिनिस्टर है देश का, वो इसमें पार्टिसिपेट करता है एज अ चेयरमैन। उसके अलावा union minister of state in charge of revenue और फाइनेंस इसमें पार्टिसिपेट करता है। और इन दोनों के अलावा जितने भी स्टेट हैं और वहाँ के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं, या फिर स्टेट ही जो है किसी एक मिनिस्टर को नॉमिनेट कर देता है कि आप GST Council में जाकर के पार्टिसिपेट कीजिए और जो राज्य है उसको रिप्रेजेंट कीजिए। अब देखिए, यहाँ पे पूरा फैसला क्या लिया गया है इसके बारे में बात करते हैं। एक जनवरी दो हज़ार बाईस से कहा गया है इस GST Council की मीटिंग में कि जो food delivery apps हैं, यानी कि Zomato और Swiggy, वो अब हमसे पाँच प्रतिशत का जीएसटी यहाँ पे कलेक्ट करेंगे और वो restaurant के, के बजाय जो है भारत सरकार को सीधे देंगे। अब देखिए अभी क्या होता है इसको समझिए। मान लीजिए कि आपने Zomato से चार सौ रुपये का कुछ मंगवाया तो उस पर आपको अभी पाँच परसेंट का जीएसटी देना पड़ता है, ठीक है। अब वो पाँच परसेंट में से टू पॉइंट फाइव परसेंट भारत सरकार लेती है और टू पॉइंट फाइव परसेंट राज्य सरकार लेती है, तो आपको पता ही होगा। तो मान लीजिए कि चार सौ पे बीस परसेंट आपने जीएसटी दिया तो आपको टोटल पैसा कितना देना पड़ रहा है? अगर आप चार सौ रुपये का कुछ मंगवा रहे हैं तो चार सौ बीस रुपये देना पड़ रहा है, अगर हम डिलीवरी चार्ज वगैरह को हटा लें।
ठीक है। अब देखिए Zomato क्या करती है, आपसे चार सौ बीस रुपये लेती है और इसमें उसका जो भी कमीशन होता है अठारह प्रतिशत बीस प्रतिशत उसको वो रख लेती है। और जो आपसे ये जीएसटी का पैसा है बीस रुपये, वो बीस रुपये वो किसको दे देगी, restaurant को दे देगी, क्योंकि Zomato के अंदर जो भी restaurant लिस्ट होते हैं उससे ही आप कुछ मंगवाते हैं, तो जिस भी होटल से आप मंगवाते हैं उसको ये जीएसटी का बीस रुपया, जीएसटी का पाँच परसेंट जो है वो चले जाता है। अब यहाँ पे देखिए restaurant क्या करती है, restaurant आपके द्वारा दिए गए जीएसटी के पैसे को सरकार तक पहुंचाने का काम करती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नाउ देखिए यहाँ पे होता क्या है, सरकार के द्वारा कहा गया है कि बहुत सारे हमारे देश में restaurant हैं जो ये जीएसटी का पैसा जमा ही नहीं करते हैं, सरकार को देते ही नहीं हैं, और ख़ास करके वैसे restaurant जिनकी टर्नओवर जो है काफ़ी ज़्यादा है। हमारे देश में अगर मान लीजिए कि किसी, अगर पर्टिकुलरली हम restaurant की बात करें, किसी होटल की बात करें, तो अगर उसका टर्नओवर जो है एक साल में बीस लाख रुपये से ज़्यादा है तो उससे यहाँ पे जीएसटी पे करना पड़ता है। लेकिन भारत सरकार यहाँ पे कह रही है कि वैसे होटल भी जो है जीएसटी पे नहीं कर रहे हैं, वो अपने पास रख ले रहे हैं। और इसी चीज़ को ठीक करने के लिए एक जनवरी दो हज़ार बाईस से क्या होगा कि restaurant के पास जीएसटी वाला पैसा जाएगा ही नहीं, ये पैसा किसके पास ही रह जाएगा, जो food delivery ऐप हैं जैसे कि Zomato और Swiggy, उनके पास ही आपका जीएसटी का पैसा रह जाएगा। और उनके ऊपर ये जिम्मेदारी दे दी गई है कि वो restaurant के बजाय जो है उनके बिहाफ में भारत सरकार को देंगे। नाउ देखिए अभी क्या होता है, जितने भी ऐसे restaurant हैं हमारे देश में जिनकी एनुअल टर्नओवर बीस लाख रुपए से ज़्यादा है, उनके लिए ज़रूरी है कि जीएसटी वो पे करेंगे और इसके लिए उन्हें अपने आप को रजिस्टर भी करना पड़ता है भारत सरकार के अंदर कि वो एलिजिबल है जीएसटी पे करने के लिए। अब यहाँ पे वैसे ही कुछ restaurant जिनका टर्नओवर बीस लाख रुपए से ज़्यादा है वो क्या करती हैं, पहला तो वो अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करवाती है जीएसटी नहीं देने के चलते, ठीक है। और क्या करती हैं वो Swiggy और Zomato जैसे ऐप पर आ करके अपना वो बिजनेस चलाती है, लोगों से वो जीएसटी वसूलती तो है लेकिन भारत सरकार को नहीं देती है। ये जो लीकेज होता है यहाँ पे टैक्स का, उसको ठीक करने के लिए भारत सरकार ने यहाँ पे ये फैसला लिया है। और कहा जा रहा है कि इस फैसले के बाद restaurant के लिए मैंडेटरी हो जाएगा कि वो अपने आप को रजिस्टर करे। नाउ हम बात करते हैं कि ये जो फैसला लिया गया है उससे restaurant और डिलीवरी ऐप्स पे क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए सबसे बड़ा जो प्रभाव है वो छोटे restaurant पे पड़ेगा जिनकी एनुअल इनकम बीस लाख रुपए से कम है और जिनको अभी तक जीएसटी नहीं देना पड़ रहा है। देखिए अभी जो मैं आपको बोलने वाली हूँ इस चीज़ पे थोड़ा सा क्लियरनेस नहीं है क्योंकि अभी तक जो है डिटेल में जारी नहीं किया गया है कि आगे चल करके सरकार किस तरीके से लेगी। लेकिन जिस हिसाब से कहा जा रहा है कि वैसे होटल जो कि अभी तक जीएसटी देने के लिए एलिजिबल नहीं थे, ठीक है, उनके ऊपर जो लियाबिलिटी नहीं थी कि वो जीएसटी देंगे, जिनकी एनुअल इनकम बीस लाख रुपए से कम थे, जो कि छोटे restaurant हैं, उनको भी अब जीएसटी देना पड़ सकता है, ऐसा यहाँ पे कहा गया है। क्योंकि अगर वो अपने आप को अब Zomato Swiggy के अंतर्गत लिस्ट करेंगे तो अब Zomato और Swiggy के ऊपर तो ये responsibility है कि वो इन होटल से जो जीएसटी है वो कलेक्ट करे, ठीक है। तो इसके लिए हो सकता है कि इन restaurant को भी अब जीएसटी पे करना पड़ जाए। इसके अलावा देखिए एक और यहाँ पे बर्डन बढ़ जाएगा, जो भी restaurant है, जो कंप्लायंस बर्डन होता है। अभी तक क्या होता है, restaurant होटल्स क्या है, एक तरीके से वो अपना बिजनेस करती है, तो बिजनेस को मेंटेन करने के लिए अकाउंट बुक होता है जिसमें कि लिखा जाता है क्या ट्रांजेक्शन हुआ, कितना का बिक्री हुआ, कितना का खरीद हुआ, ये सारा चीज़ लिखा जाता है। तो अब अभी तक क्या होता था, restaurant के पास मान लीजिए कि उनके पास सिर्फ एक ही बुक ऑफ अकाउंट था, उसमें वो सारा ट्रांजेक्शन लिखते थे। अब क्या होगा, कहा जा रहा है जो एक्सपर्ट्स हैं उनके द्वारा कि उनको अब दो अकाउंट को मेंटेन करना पड़ेगा। एक अकाउंट में तो उन्हें जो उनका नॉर्मल बिजनेस होता है restaurant का वो करना पड़ेगा, जो लोग आते हैं खाने के लिए, जो उनको सर्विस मिलती है, और दूसरा अकाउंट में जो है ये मेंटेन करना पड़ेगा कि वो जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है Zomato और Swiggy, उनके साथ कैसे बिजनेस करते हैं, कैसे वो टैक्स पे कर रहे हैं, इसके बारे में। इसके बाद देखिए जो एग्रीगेटर्स है, यानी कि जो food delivery ऐप हैं, उनके द्वारा यहाँ पे क्या किया जाएगा, उन वो अभी क्या करते थे बेसिकली, हम हमसे जीएसटी का पैसा लेते थे और वो restaurant को दे देते थे। ये जो पाँच परसेंट जीएसटी पे करने का जिम्मेदारी था वो तो restaurant के पास था, उनके ऊपर कोई भी जिम्मेदारी नहीं था। तो उनको यहाँ पे अपना पूरा सिस्टम को चेंज करना पड़ेगा कि कैसे वो हमसे कलेक्ट करके रखें, कैसे वो भारत सरकार को दें। और इसीलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि थोड़ा सा इन्हें टाइम दिया गया है, अगले साल से ये जो पूरा रूल है ये लागू होगा। यानी कि अभी अगर आप कुछ खरीदते हैं और पाँच परसेंट का जीएसटी देते हैं तो वो जीएसटी किसके पास रहेगा, अभी भी restaurant के पास रहेगा। और restaurant की ये जिम्मेदारी है कि वो भारत सरकार को आपका जो ये टैक्स है वो पहुंचाए। अब देखिए यहाँ पे एक सवाल आता है कि क्या आप पे कुछ प्रभाव पड़ेगा, जो Zomato और Swiggy के कंज्यूमर है उन पे कुछ प्रभाव पड़ेगा। तो I hope कि आपको अब तक समझ में आ गया होगा कि हम पे कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि देखिए यहाँ पे किसी भी प्रकार का नया टैक्स नहीं लग रहा है। जो पाँच जो पाँच परसेंट आपको अभी देना पड़ रहा है Zomato और Swiggy से, अगर आप कुछ मंगा रहे हैं, अगर आप सर्विस ले रहे हैं, गुड्स ले रहे हैं, तो इसमें क्या हो रहा है आपका बेसिकली पाँच परसेंट तो आप दे ही दे रहे हैं, इसमें किसी भी प्रकार का नया टैक्स को ऐड नहीं किया गया है, तो आप पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। I hope आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।